ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। सोमवार की अष्टमी का बहुत ही विशेष दिन आ गया है, क्योंकि सोमवार की जो अष्टमी होती है भोले शंकर और माता पार्वती के मिलन का दिन होता है। और ये वीडियो मनोकामना पूर्ति के लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा। ये पाँच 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 वाला जो उपाय है, इसको समझने की पूरी कोशिश करिएगा। लेकिन उससे पहले आप वीडियो लाइक कर दें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो ये पाँच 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 है क्या, मेरी बात बहुत विस्तार से समझाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, समझिएगा प्यार से। स्क्रीन पर आपको बेलपत्र दिख रही है, है ना। हमें कितनी बेलपत्र चाहिए? हमें पांच बेलपत्र की जरूरत होगी। ध्यान कटा फिटा हुआ बिल्कुल ना हो, ठीक है। एक पांच तो ये हो गया। स्क्रीन पर आपको समी पत्र दिख रही है, तो हमें पांच समी पत्र की भी जरूरत होगी। कहोगे भैया समी पत्र मुझे एक नहीं मिल रहा, आप पांच बता रहे हो, क्या ही वीडियो बनाते हो। देखो तो परेशान नहीं हो, गुस्सा नहीं करते आप। अगर आपको शमी पत्र नहीं मिलता ना, तो आप पांच चावल का दाना भी ले लो। बहुत सारे लोग गुस्से में कमेंट में लिखते हैं, इसीलिए बोलना पड़ जाता है मुझे। तो या तो आप पाँच चावल का दाना ले लो या फिर आप पांच समी पत्र के पत्ते ले लो, ठीक है। बात आई समझ में? आगे बढ़ें। साथ ही साथ स्क्रीन पर आपको हरा मूंग दिख रहा है, टूटा वाला दाल नहीं लेना है, इस तर, इस तरीके से खड़ा वाला पांच हरा मूंग ले लेना है, ठीक है। पांच हरा मूंग ले लिया। साथ ही साथ आपको जो महादेव को सबसे ज़्यादा प्रिय फूल होता है सफ़ेद फूल, आपको पांच सफ़ेद फूल भी लेना है। तो हो गया ना पाँच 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 वाला उपाय। अब ये सारे सामान को लेना, साथ ही साथ आपको लेना होगा इस तरीके से एक तांबे का लोटा। एक चीज़ का ध्यान रखना, इस तांबे के लोटे में आप अपने घर से तो जल भरना, लेकिन जितनी चीज़ें मैंने आपको दिखाई हैं उनमें से एक भी चीज़ आपको इस कलश के अंदर नहीं डालना। ना तो मूंग डालना, ना ही आपको फूल डालना है, ना ही तो आपको कोई भी पत्ते डालने हैं। बस आपको सादा जल अपने घर से लेकर के और उन सभी सामान को लेकर पहुंच जाना महादेव के शिवलिंग के पास सोमवार की अष्टमी के दिन प्रदोष काल में। कब? सोमवार की अष्टमी के दिन प्रदोष काल में पहुंचना, ठीक है। मेरी बात ध्यान से सुनना। आपको क्या करना होगा, जो आपने पांच हरा मूंग लिया है, ठीक है, उस पांच हरे मूंग को समर्पित कर देना। जो पांच आपने बेलपत्र लिया है उस पांच बेलपत्र को आपको समर्पित कर देना होगा। और जो आपने पांच शमी पत्र लिया है या फिर चावल के दाने लिए हैं, उन पांच चावल के दाने या फिर पांच शमी पत्र को महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना। अभी फूल चढ़ाना नहीं है। उस इतना सब कुछ चढ़ाने के बाद जो आप एक लोटा तांबे के लोटे से जल अपने घर से लेके गए हो, उसी के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए समर्पित करना है। बिल्कुल जल की धार धीरे धीरे आपको गिरानी होगी अपनी मनोकामना को कहते हुए, ठीक है। जल गिराओगे, जल बहता बहता जलाधारी से नीचे गिरने लगेगा। इस जल को लेके अपने दाहिने हाथ से अपने दोनों आंखों पे लगा लेना, ठीक। इतना कर लिया। अभी आपके पास पांच सफ़ेद फूल है, उस पांच सफ़ेद फूलों को आपको यहाँ से लेकर के चढ़ाते हुए जाना है और यहाँ ऊपर तक चढ़ाना होगा अपनी कामना कहते हुए महादेव का अच्छे तरीके से उन पांच की पांचों फूलों से श्रृंगार कर। फूल को तोड़ना नहीं है, बस पांच फूलों से आपको श्रृंगार कर देना है। यकीन मानिए इस उपाय को जो भी सोमवार की अष्टमी के दिन प्रदोष काल में कर लेता है, उसकी जो भी इच्छाएं होती हैं महादेव वो पूरी ज़रूर करते हैं। तो मैंने तो अपनी तरफ से अब समझाया आपको बहुत अच्छा, नहीं समझ में आया तो नीचे कमेंट में पूछ लें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करिएगा, और हाँ, आप लोग वीडियो लाइक नहीं करते तो वीडियो लाइक ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।